मित्रों, क्या आपको पता है कि Mahabharat युद्ध में कौरव पक्ष की ओर से लड़ने वाले अश्वत्थामा महावीर कर्ण को मारना क्यों चाहते थे? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। तो क्या था इसके पीछे का कारण, जानेंगे आज की हमारी इस वीडियो में। और मित्रों, ऐसी सभी एक्सक्लूसिव वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल the divine tales के मेंबर जरूर बने। तो बता दें कि ये बात उस समय की है जब युद्ध में घटोत्कच वध के बाद अश्वत्थामा suryaputra karn को मारने के लिए अपनी तलवार निकालकर दौड़ पड़े थे। इस रात्रि युद्ध के बाद पांडवों को युद्ध में विजय होता देख दुर्योधन कर्ण के पास पहुंचते हैं और कहते हैं कि हे मित्र, यही मित्रों के कर्तव्य पालन का सही अवसर है। क्रोध से भरे हुए पांचाल, मत्स्य और पांडव महारथी सांपों की तरह भयंकर हो गए हैं। उनको चारों ओर से घेरे हुए मेरे सभी महारथी योद्धाओं का आज तुम रक्षण करो। देखो तो इन्हें, विजय से सुशोभित होने वाले ये पांचों पांडव और इंद्र के समान पराक्रमी पंचाल बहुसंख्यक योद्धा कैसे प्रसन्नता से झूम रहे हैं। दुर्योधन की बात सुनकर अंगराज कर्ण ने कहा, हे राजन, अगर साक्षात देवराज इंद्र भी यहाँ पांडुपुत्र अर्जुन की रक्षा के लिए आ गए तो मैं उन्हें भी हराकर अर्जुन के प्राण ले लूंगा। मित्र, तुम धैर्य रखो, मैं तुमसे सच्ची प्रतिज्ञा करके कहता हूँ कि युद्ध भूमि में मैं पांडवों और पंचाल के महारथियों को जल्द ही मारूंगा। जैसे अग्निकुमार कार्तिकेय ने ताड़कासुर का वध करके देवताओं को विजय दिलाई थी, ठीक उसी तरह मैं भी तुम्हें इस युद्ध में विजय दिलाऊंगा। माता कुंती के सभी पुत्रों में अर्जुन सबसे शक्तिशाली है, इसीलिए देवराज द्वारा दी गई अमोघ शक्ति का मैं उसी पर इस्तेमाल करूंगा। अर्जुन के मारे जाने पर उसके सभी भाई दुखी हो जाएंगे और वो वन की ओर चले जाएंगे। मैं अपने बाण से रणभूमि में हिस्सा लेने वाले पंचाल और कैकेयों के भी टुकड़े टुकड़े करके संपूर्ण धरती तुम्हें सौंप दूंगा। कर्ण जब अपने मित्र दुर्योधन को ये सारी बात बता रहे थे तब वहाँ खड़े कृपाचार्य मुस्कुराए और सूर्यपुत्र से बोले, हे राधा पुत्र, बहुत अच्छे, अगर ऐसी बातें बनाने से ही कार्य सिद्ध हो जाएं, तो तुम जैसे मित्र को पाकर दुर्योधन धन्य हो गया। तुम बातें तो बहुत बड़ी बड़ी करते हो, लेकिन ना तो तुम्हारा किसी ने पराक्रम देखा है और ना ही उसका कोई परिणाम निकला। हे सूत पुत्र, पांडव पुत्रों से तुम्हारी कई बार मुठभेड़ भी हुई है, लेकिन पांडवों से हमेशा तुम्हें हार ही मिली है। उन्होंने आगे कहा, कर्ण याद है ना तुम्हें, जब गंधर्व दुर्योधन को पकड़कर ले जा रहे थे तब सबसे पहले तुम्ही ने पलायन किया था। वहीं जब विराट नगर में सभी कौरव एकत्रित हुए तब अकेले अर्जुन ने ही तुम्हारी पूरी सेना को हरा दिया था और वहाँ पर तुम भी थे। तुम भी अपने मित्र दुर्योधन के साथ परास्त हुए। अब जब तुम अकेले अर्जुन को नहीं हरा पाए तो फिर भगवान कृष्ण के साथ सभी पांडवों को जीतने का दावा कैसे करते हो? तुम बातें बहुत बनाते हो, अब चुपचाप जाकर युद्ध करो। जाओ कर्ण, तुम केवल निष्फल बादलों की तरह गर्जना दिखाते हो, लेकिन इस बात की समझ दुर्योधन को नहीं। हे राधानंदन, जब तक तुम अर्जुन को नहीं देखते हो तब तक गरज लो, क्योंकि जिसने अपने पराक्रम से महादेव को भी संतुष्ट किया हो तो उस जैसे वीर को भला कौन ही मार सकता है। कृपाचार्य के इन कटु वचनों को सुनकर सूर्यपुत्र उदास हो गए और उन्होंने कृपाचार्य से कहा, शूरवीर वर्षा काल के बादलों की तरह हमेशा गरजते हैं और ठीक ऋतु में बोए हुए बीज की तरह शीघ्र फल भी देते हैं। अगर महान शूरवीर योद्धा युद्ध के मुहाने पर अपनी प्रशंसा की बात कहते हैं तो इसमें मुझे उनका कोई दोष नहीं दिखता। मैं पूरे मन से इस कार्यभार की डोर संभाले हुए हूँ। इसकी सिद्धि में दृढ़ निश्चय ही मेरा सहायक है। मैं माधव के साथ साथ पांडवों को मारने का निश्चय करके यदि गरज रहा हूँ तो उसमें आपको कष्ट क्यों हो रहा है? उन्होंने आगे कहा, जो पुरुष अपना सामर्थ्य जानता है वही गरजता है। हे गौतम, मैं आज रणभूमि में जीत के लिए प्रयत्न करने वाले श्री कृष्ण और अर्जुन पर विजय होने के लिए मन ही मन उमंग रखता हूँ, इसीलिए गर्जना करना मेरा अधिकार है। ऋषिवर, मेरी इस गर्जना का फल आप भी देखेंगे। मैं युद्ध में माधव, सात्यकी और पांडवों को मारकर ये युद्ध दुर्योधन के नाम कर दूंगा। कर्ण की बातों का उत्तर देते हुए कृपाचार्य बोले, हे सूत पुत्र, मैं तुम्हारे मंसूबे बांधने वाली बातों पर विश्वास नहीं कर सकता। तुम हमेशा ही कृष्ण और पांडु पुत्रों की वीरता पर संदेह करते हो, लेकिन एक बात जान लो, जीत उसी पक्ष की होगी जहां देवकी नंदन और पार्थ विद्यमान है। अगर सभी देवता, गंधर्व, मनुष्य, सर्प और राक्षस भी इस युद्ध के लिए आ जाएं, तो भी रणभूमि में केशव और पार्थ को नहीं हरा सकते। पांडु के ये सभी पुत्र संपूर्ण अस्त्र शस्त्रों की कला में निपुण हैं। धर्मपुत्र युधिष्ठिर और सत्यवादी जितेंद्र जैसे ऐसे कई योद्धा हैं जो गुरु और देवताओं के समान आदर पाते हैं। पांडु के सभी पुत्र भी संपूर्ण अस्त्र शस्त्रों की कलाओं में निपुण हैं। और यही नहीं, उनके पक्ष में देवराज इंद्र की तरह पराक्रमी और युद्ध प्रहार करने में कुशल कई योद्धा हैं। उन सभी के नाम तुम जानते हो, लेकिन मैं फिर भी तुम्हें गिनाना चाहता हूँ। धृष्टद्युम्न, शिखंडी पुत्र जन्मेजय, चंद्रसेन, रुद्रसेन, कीर्तिवर्मा, ध्रुव, वसुंधरा, दामचंद्र सिंह, चंद्र सुतेजना, द्रुपद के पुत्रगण और महान समान अस्त्रवेता द्रुपद, जिनके लिए कई योद्धा युद्ध में अपने प्राणों की बलि देने के लिए तैयार हैं। और तो और जिनकी तरफ से महान राक्षस घटोत्कच जैसा महान योद्धा युद्ध कर रहा हो तो उनको कोई हानि नहीं पहुंचा सकता। कृपाचार्य ने आगे कहा, सभी पांडवों की अपनी अपनी विशेषताएं हैं और जिनके साथ स्वयं भगवान कृष्ण खड़े हो, कर्ण तुम इन जैसे वीरों को परास्त करने की सोच भी कैसे सकते हो। ऋषिवर की बातें सुनकर कर्ण हंस पड़े और कहने लगे, हे मुनि, आपने पांडवों के विषय में जो भी बात कही है वो सारी सच है, लेकिन इतना ही नहीं, पांडवों में और भी कई गुण हैं, परंतु मैं इंद्र द्वारा दी गई अमोघ शक्ति से अर्जुन पर विजय प्राप्त करूंगा और इसी के द्वारा मैं वीर अर्जुन को युद्ध में मार डालूंगा। उसके मारे जाने पर अन्य पांडव शोक में डूब जाएंगे और अर्जुन के न रहने से उन सबका विनाश हो जाएगा और ये युद्ध समाप्त हो जाएगा। इस युद्ध के खत्म होने के बाद सारी प्रजा कौरव वंश के महाराज दुर्योधन के वश में होगी। उन्होंने आगे कहा, हे दुर्बुद्धि ब्राह्मण, अगर पुनः इस प्रकार मुझे अप्रिय लगने वाली बात कही तो मैं अपनी तलवार उठाकर तुम्हारी जीभ काट दूंगा। तुम बूढ़े हो और तुम तो युद्ध में हिस्सा भी नहीं ले सकते, तो इस तरह की कटु बातें बोलकर मेरा अपमान ना ही करो। वहीं जब कर्ण कृपाचार्य का इस तरह उपहास कर रहे थे, तभी अश्वत्थामा सूर्यपुत्र के कटु वचन सुनकर तलवार उठाकर तुरंत उन पर टूट पड़ा। जैसे एक सिंह मतवाले हाथी पर झपटता है, ठीक उसी तरह द्रोणपुत्र अश्वत्थामा ने कर्ण पर आक्रमण कर दिया। अश्वत्थामा ने कहा, हे दुर्बुद्धि व्यक्ति, मेरे मामा संपूर्ण जगत के श्रेष्ठ धनुर्धर हैं। ये अर्जुन के सत्य गुणों का बखान कर रहे हैं और एक तू है जो अपने घमंड की डींगे हाँक रहा है। दुर्बुद्धि, तू मौन हो जा, नहीं तो मैं अभी तेरा सिर धड़ से अलग कर देता हूँ। अश्वत्थामा को इस तरह क्रोधित होता देख दुर्योधन और कृपाचार्य कर्ण के बचाव के लिए बीच में आ जाते हैं, जिसके बाद अपने मामा कृपाचार्य और मित्र दुर्योधन की बातों को ध्यान में रखते हुए अश्वत्थामा कर्ण के प्राण बख्श देते हैं। तो मित्रों, देखा आपने कि आखिर क्यों अश्वत्थामा दौड़ पड़े थे महावीर कर्ण को ही मारने के लिए। अगर आज का ये प्रसंग आपको रोचक लगा हो तो इस वीडियो को अपने मित्रों रिश्तेदारों के साथ भी जरूर साझा करें और इस तरह की सभी आध्यात्मिक और धार्मिक कथाओं के लिए जुड़े रहे the divine tales परिवार के साथ। तो मित्रों, फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। अब इजाजत दें, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।